नमस्कार, मैं हूं Kamal Shrimali. आप सभी का स्वागत, अभिनंदन हमारे इस नए एपिसोड में हमारे चैनल पर। आज हम बात कर रहे हैं कि जब दीपावली का पूजन करते हैं तो कोई भी लग्न में क्यों नहीं, अपना समय देख करके क्यों नहीं, क्यों स्थिर लग्न में ही पूजा करना जरूरी है। जैसे कि वृश्चिक लग्न सुबह सुबह आ जाता है, उसके बाद दोपहर में कुंभ लग्न आता है, उसके बाद में साय के समय जब गोधूली वेला होती है, प्रदोष काल होता है, तब वृषभ लग्न आता है और आधी रात में सिंह लग्न आता है। तो ये स्थिर लग्न है जो बारह में से चार लग्न स्थिर होते हैं, जो कि वृश्चिक लग्न, कुंभ लग्न, वृष लग्न और, और साथ में सिंह लग्न है। भौतिक स्मृति के साथ सुख और शांति के लिए शास्त्रों में लक्ष्मी को प्रसन्न कर उनकी कृपा प्राप्त करना सबसे महत्वपूर्ण है। लक्ष्मी का भौतिक जीवन में सुख, शांति और स्मृति के साथ में ऐसा रिश्ता है कि परिवार में आने वाली बहू को भी गृह लक्ष्मी का नाम दिया गया है। कहा जाता है कि जहां गृह लक्ष्मी प्रसन्न है उस परिवार में सब प्रसन्न रहते हैं। आमतौर पर प्रत्येक हिंदू व्यक्ति या परिवार शुभ कार्य, धार्मिक अनुष्ठान, संस्कार, यात्रा, व्यापारिक कार्य अथवा विवाह शादी वगैरह किसी कोई भी कार्य हो, किसी विद्वान ज्योतिषी द्वारा शुभ मुहूर्त निकलवा कर ही करते हैं। हमारे घर के बुजुर्ग जो पुराने जमाने के हैं, जो पुरानी परंपराओं को, मान्यताओं को आज भी अपनाते हैं, वे मुहूर्त पर अपना पूर्ण विश्वास दिखाते हैं, पूर्ण विश्वास करते हैं। बल और बुद्धि के घोड़े पर सवार चतुरता, चालाकी के साथ में आजीविका के लिए मनुष्य येन केन प्रकार किसी भी प्रकार से प्रयास करता है और यदि उससे पूछा जाए कि आपके जीवन का लक्ष्य क्या है, तो अधिकांश द्वारा यही उत्तर प्राप्त होगा कि जीवन में अधिक से अधिक रुपया पैसा प्राप्त करना, कमाना। धन और वैभव प्राप्त करने के लिए देवी देवताओं को उचित ढंग से उचित समय पर आह्वान करना पड़ता है। इसके लिए मंत्र, तंत्र और यंत्र का विधान है। मुहूर्त का अर्थ है किसी कार्य विशेष को उसके उपयुक्त काल में करना, जिससे सफलता मिले और समय तथा श्रम दोनों ही व्यर्थ न लगाना पड़े। ज्योतिष के महत्वपूर्ण अंग मुहूर्त के अस्तित्व को स्वीकारने में ही बुद्धिमत्ता है, ना कि उसकी अवहेलना करने में। ज्योतिषी दृष्टि से तुला राशि शुक्र की होती है। शुक्र सर्वभोगप्रद ग्रह है, वीरत्व प्रधान है और काल पुरुष की कुंडली में सप्तम और धन स्थान का स्वामी है। हर मनुष्य की मूल प्रकृति, मूल प्रवृत्ति धन ऐश्वर्य को प्राप्त कर सुख उपयोग करने की, सुख उपभोग करने की रहती है। अतः शुक्र की राशि तुला में जब सूर्य और चंद्रमा की स्थिति होगी तब केंद्र और त्रिकोण संबंध से लक्ष्मी योग बन जाएगा। सूर्य पंचमेश है और चंद्रमा चतुर्थेश, दोनों की एक ही राशि में युति के कारण चतुर्थेश पंचमेश योग से लक्ष्मी योग बनेगा। नीच का सूर्य अपनी उच्च राशि लग्न में मेष को देख करके स्वास्थ्य की वृद्धि भी करेगा। दीपावली के दिन लक्ष्मी के आगमन का विधान है, तब लक्ष्मी आ रही है तो उसका स्वागत और पूजन आवश्यक है।
अतः दीपावली का यह दिन और उसमें प्रदोष वेला अर्थात सायं का काल, सायंकाल प्रदोष वेला लक्ष्मी पूजन से संबंधित बनती है। जब इस अवधि में अर्थात आधी रात को अर्धरात्रि में सिंह लगन आने पर थर्ड हाउस में तृतीय स्थान में सूर्य और चंद्रमा की दोनों की युति रहेगी। सिंह लगन में द्वादश चंद्र लाभ स्थान में स्थित राहु से पीड़ित होकर के खर्च योग पर नियंत्रण रखेगा। लग्ने सूर्य उपचय में जाने से बलवान होगा और अपनी नीच राशि में स्थित होकर के राहु से पीड़ित होकर के विपरीत राजयोग से धन की सृष्टि करेगा। यहां भाग्य की उच्च राशि पर दृष्टि देकर के भाग्य भाव को भी बलवान करेंगे सूर्य। अतः दीपावली में लक्ष्मी पूजन के लिए सिंह लगन को महत्ता दी गई है और इस तरह के योग बनना भी इस दिन का एक रोचक तथ्य है। तो इस विश्लेषण से आपने जाना कि क्यों लक्ष्मी की पूजा स्थिर लग्न में करने का विधान है, क्योंकि जो हम लक्ष्मी की पूजा करते हैं वो इसीलिए करते हैं कि वो लक्ष्मी का निवास, लक्ष्मी की कृपा हमारे यहाँ पे स्थिर काल तक बनी रहे। तो आप भी इस दीपावली को वृषभ लग्न, सिंह लग्न या जो व्यापारी है जिनकी एक से ज़्यादा प्रतिष्ठान है, चाहे वो ऑफिस है, चाहे गोडाउन है, चाहे फैक्ट्री है, यदि वो सब जगह पूजा करना चाहते हैं तो दोपहर को कुंभ लग्न में कर सकते हैं, सायंकाल को वृषभ लग्न में करते हैं और अर्धरात्रि में अपने घर में लक्ष्मी की पूजा कर सकते हैं। तो इस ढंग का विधान आप सोच विचार करके उस ढंग से निर्णय करें और प्लान बनाएं कि आप सब जगह पर स्थिर लग्न में पूजा कर पाएं। आपको ये कार्यक्रम कैसा लगा, अपना सुझाव, अपना जो भी जानकारी हो, जो भी आपके दिल में बात हो, वो ज़रूर हम तक पहुंचाइए। कोई विषय पर आप विश्लेषण चाहते हैं तो हम तक पहुंचाइए। आपने बहुत लोगों ने दीपावली से संबंधित बहुत सी बातों का जिक्र किया है, उससे संबंधित हम एपिसोड बना भी चुके हैं और कुछ एपिसोड बनने की प्रक्रिया में हैं, तो जल्द ही वो एपिसोड भी आपके सामने आने वाले हैं जो कि आप चाहते हैं। स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, अपना, अपने परिवार का और साथ में घर के बुजुर्गों का बहुत बहुत ख्याल रखें। आने वाला समय दीपावली का त्यौहार, आपको पता ही है दीपावली का त्यौहार आने वाला है और उसमें क्या करना है, हमने अपनी तरफ से ये प्रयास किया है कि जिन पदार्थों से लक्ष्मी आकर्षित होती है, लक्ष्मी का वशीकरण से संबंधित हो, लक्ष्मी आकर्षण से संबंधित यंत्र मंत्र तंत्र हो, उन सभी 27 सामग्रियों का एक तरह से इकट्ठा करके हमने कलश रूप में बनाया है अक्षय लक्ष्मी कुबेर कलश। जो व्यापारीगण हैं, जिनके अपने काम धंधे हैं, जिनकी अपनी दुकान है, वो लोग इस कलश का प्रयोग कर सकते हैं। और जो नौकरी पैसा लोग हैं, सामान्य ग्रस्त हैं, वो लक्ष्मी विनायक कलश अर्थात जिसमें 21 सामग्री है लक्ष्मी संबंधित, वो अपने घर में स्थापित करके पूजन कर सकते हैं। इस कलश को मंगाने के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ हमारे जोधपुर ऑफिस पर संपर्क भर करना है। बाकी शेष कार्य हमारे ऑफिस के जो सेवक हैं वो करेंगे। आपके घर बैठे आपके दरवाजे तक वो कलश पहुंच पाए ऐसी व्यवस्था की गई है।
आप सभी को मेरा नमस्कार, शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे। धन्यवाद।
इस दीपावली रहे तैयार मां लक्ष्मी और धनाध्यक्ष कुबेर आ रहे हैं आपके द्वार, लेकर सुख समृद्धि, कीर्ति, वैभव अपार। दीपावली एक ऐसा पर्व है जो अमावस्या की काली अंधेरी रात को भी प्रकाश पर्व में बदल देने की क्षमता रखती है। अब आप ही सोचिए कि ये पर्व क्या आपके जीवन के अभाव, अशांति, कलेश को नहीं मिटा सकती? जी हाँ, मिटा सकता है। यदि आपको भी आशीर्वाद मिल जाए, ईश्वर का मार्गदर्शन मिल जाए, गुरु का सहयोग मिल जाए, दिव्य शक्तियों का, प्रभावशाली मंत्रों का और विलक्षण सामग्रियों का, तो आप भी बदल सकते हैं अपना जीवन इस दीपावली पर पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ। साक्षात मां लक्ष्मी को आमंत्रित करें इस अमूल्य अक्षय लक्ष्मी कुबेर कलश के माध्यम से और प्राप्त करें समृद्धि, शांति, सुख, सफलता पूरे वर्ष भर। इस कलश में समावेश है 27 विलक्षण सामग्रियों का। इन एक एक सामग्री को मंत्र जाप, अनुष्ठान, प्राण प्रतिष्ठा से जागृत किया है पंडित श्रीमाली जी के सानिध्य में विद्वान कर्मकांडी पंडितों द्वारा, ताकि आपको मिले अथाह धन, यश, कीर्ति, वैभव। तो देर किस बात की, एक क्षण भी व्यर्थ गवाए बिना आज ही अभी ऑर्डर करें दीपावली पैकेट का और इस बार रोक ही ले मां लक्ष्मी को चिरकाल तक के लिए।